Hello and welcome to skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो आज के दोनों एडिटोरियल्स 10 मई 2024 के दोनों ही जो है राजनीति पे बेस्ड रहेंगे। तो पहला है यूएसए की राजनीति से संबंधित, because USA में भी अभी 2024 में मे बी अक्टूबर नवंबर दिसंबर जब भी इलेक्शंस होंगे वहाँ पे वहाँ पे भी उथल पुथल होने वाली है और चल रही है एक तरीके से। जो बाइडन एंड उनके पूर्व जो प्रेसिडेंट थे, आ, क्या नाम उनका, डोनाल्ड ट्रंप, उनके बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे वो चीज़ देखने को मिल रही है। बट मैंने देखा कि न, सबसे पहले मैंने डिसाइड किया था कि उस एडिटोरियल को ले लेते हैं, बट मैंने सोचा कि मैं अपने स्टेट के एडिटोरियल को यहाँ पे शामिल कर लेता हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ पे उससे भी ज़्यादा जो है उथल-पुथल चल रही है, ठीक है, यूएसए से भी ज़्यादा। इलेक्शंस हमारे यहाँ पे भी अक्टूबर में, में भी विधानसभा के इलेक्शंस होंगे अक्टूबर में, क्योंकि 5 नवंबर को यहाँ पे टर्म जो है कंप्लीट हो रहा है, ये 5 ईयर जो टर्म है हमारा, ठीक है। तो करंट में यहाँ पे बीजेपी गवर्नमेंट है जो कि मुश्किल में आ चुकी है। अब देखते हैं यहाँ पे क्या बताया गया है इस एडिटोरियल में। इसमें बताया गया है कि यहाँ पे टोटल जो है 88 सॉरी प्लस के 2 90 जो है यहाँ पे विधानसभा जो है सीट्स हैं हमारे यहाँ पे। अभी जो है 88 जो है यहाँ पे विधायक हैं। दो का क्या हुआ सर? दो का हुआ, दो ने इस्तीफा दे दिया है अपनी जो सीट्स हैं उनसे, एक तो करनाल से, एक रनिया से, ठीक है। तो करनाल और रनिया से जो है इस्तीफा दे दिया गया है, बट यहाँ पे 88 जो है मेंबर्स यहाँ पे बचते हैं। अब आगे की बात एडिटोरियल में होगी, क्योंकि मैं यहाँ पे रिकैप कर दूंगा तो आप पूरा वीडियो नहीं देखने वाले हैं। ओके, चलिए देखते हैं। टर्मोइल एंड टेस्ट। अब यहाँ पे टर्मोइल का मतलब समझने की कोशिश करो। सबसे पहले ये एक नाउन वर्ड होता है, इसका मतलब हलचल बोल सकते हो आप लोग, ठीक है। आ, खलबली बोल सकते हो इसका मतलब, ठीक है। आ, और क्या बोल सकते हो, शोरगुल बोल सकते हो, ठीक है, ये सब मतलब बोल सकते हो। टर्मोइल एंड टेस्ट यानी कि शोरगुल, हलचल, गड़बड़ी, उथल पुथल, उथल पुथल भी बोल लो भाई, उथल पुथल, ठीक है, उथल पुथल, ये सब मतलब बोल सकते हो आप टर्मोइल के नाउन वर्ड के रूप में। तो उथल पुथल और एक तरीके से परीक्षा या इम्तिहान आप बोल सकते हो ऑन हरियाणा पॉलिटिक्स, हरियाणा की राजनीति पे। Haryana governor must ask the government to prove its majority. Haryana का जो गवर्नर है श्री बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है, उनको जरूरी से पूछना चाहिए जो गवर्नमेंट है हरियाणा की, करंट गवर्नमेंट है, बीजेपी गवर्नमेंट है, लेड बाय मिस्टर सैनी, ठीक है, नायब सिंह सैनी यहाँ पे हमारे मुख्यमंत्री हैं, तो उनको प्रूव करना चाहिए उनकी जो मेजोरिटी है, है ना, हरियाणा गवर्नमेंट के लिए एड्स आया है ये, उसकी मेजोरिटी उसको जो है क्या करनी पड़ेगी, प्रूव करनी पड़ेगी। अब डिटेल में देखते हैं अपने एडिटोरियल को। देखो, Haryana is in political turmoil after three independent MLAs withdrew their support to ruling Bharatiya Janata Party यानी कि BJP and its former coalition partner the Jannayak Janta Party यानी कि JJP offered support to Congress to form an alternative government. अब यहाँ पे एक ही लाइन में पूरी जो बात है ना एडिटोरियल की वही समझा दी है हमें किस तरीके से। देखो यहाँ पे टोटल 90 सीट्स हैं, एग्जैक्टली मुझे ध्यान में तो नहीं है बट मैं कोशिश करता हूँ बताने की। 10 थी जेजेपी के पास, अराउंड 40 थी बीजेपी के पास, ठीक है, 30 थी कांग्रेस के पास, सात थी, सात थे ना, सात थी नॉन इंडिपेंडेंट के पास, ठीक है, कितने हो गए, 70, 80 और सात सतासी, तीन मुझे ध्यान में नहीं आ रही है, मेरे ख्याल से इनमें से दो थी आ, किसके पास, इनेलो के पास, आईएनएलडी, ठीक है, हमारे जो श्री ओम प्रकाश चौटाला जी होते थे हमारे फॉर्मर सीएम, उनकी पार्टी की दो में भी या तीन हो सकती हैं। तो इस तरीके से 90 का ये डिस्ट्रीब्यूशन था। मे बी यहाँ पे 41 हो सकता है, इधर उधर होगा, बट ये 10 कंफर्म है, ये 30 कंफर्म है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से कुछ डिस्ट्रीब्यूशन था। तो यहाँ पे हमारे यहाँ पे अब देखो 90 सीट्स हैं, तो उसके लिए मेजोरिटी आपको अगर बतानी है या प्रूफ करनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, 90 में से 46 चाहिए, मतलब आधे का प्लस वन, ठीक है, 50% प्लस वन परसेंट मीन्स आप दो से भाग कर लो उसको और एक जोड़ दो उसमें तो 46 बनता है। तो 46 से यहाँ पे मेजोरिटी जो है एक तरीके से होगी इन हरियाणा, ठीक है। बट यहाँ पे आ, आ, सरकार बनी हुई थी, 48 सीट्स थी, वहाँ पे 10 जो है इंडिपेंडेंट थे और प्लस के सात और जोड़ दो इसमें, आ, 10 प्लस के साथ 17 ये जो है इनके साथ आए हुए थे बीजेपी के साथ, बट जो ये 10 हैं जेजेपी ने वापस ले लिया था अपना जो समर्थन है। उसके बाद भी सरकार बनी रहती थी, उसके बाद ये 7 और थे, है ना, तो सात और थे तो 40 थे कि 41 थे ये मुझे पक्का ध्यान नहीं है, बट इनमें से 3 और चले गए हैं, ठीक है, तो 3 और चले गए हैं तो यहाँ पे 43 बचते हैं मे बी। तो यहाँ पे आप इनके देख लेना कितने थे, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, ये नंबर थोड़ा सा राजनीति का कम ही मेरे को पता है। तो यहाँ पे ये 43 बच जाते हैं।
अब देखो दो ने जब इस्तीफा दे दिया है तो फोर्टी, सॉरी, 88 यहाँ पे रहेगी, 2 से इसको डिवाइड करो 44 प्लस के 1 यानी कि 45 सीट्स चाहिए, लेकिन यहाँ पे कितनी है 43 है। तो ये सारा पंगा है। अब समझ गए होगा आप मेरे ख्याल से, ये सारा पंगा है। तो अब आप इसको समझने की कोशिश करो, पहली लाइन में क्या दिया गया है। हरियाणा जो है राजनीतिक उथल-पुथल में गुजर रहा है। क्यों गुजर रहा है? क्योंकि 3 इंडिपेंडेंट जो एमएलए थे उन्होंने विड्रू कर लिया है, उन्होंने अपना समर्थन वापस ले लिया है। उनकी जो सपोर्ट थी वो रूलिंग पार्टी बीजेपी को थी और इसकी फॉर्मर जो कोalition पार्टनर थी बीजेपी की, पहली जो साथी थी वो थी जननायक जनता पार्टी जेजेपी, जिसने ऑफर कर दिया है सपोर्ट करना किसको, कांग्रेस को फॉर्म करने के लिए एक अल्टरनेटिव गवर्नमेंट, एक जो है मिलीजुली सरकार जो है बनाने के लिए हरियाणा के अंदर। क्यों? क्योंकि 88 जो है टोटल सीट्स यहाँ पे रह गई हैं, तो वहाँ पे 44 प्लस के 1 हो जाएगा अगर वो 10 उनके साथ चले जाते हैं तो, ठीक है। लेकिन इनमें से 2 नहीं जाएँगे। अगर चौवालीस, तीस और 8 38 होंगे तो इसके मतलब उनको 45 बनाने पड़ेंगे कुल मिला के, बाकी सभी को लेके भी, I N L D बाकी सभी को लेके भी, ठीक है। तो इस तरीके का कुछ यहाँ पे जो कैलकुलेशन है या गणित है कुछ इस तरीके का चल रहा है। ओके, दूसरी लाइन देखते हैं क्या दी गई है। In the 90 member state assembly, 90 member की जो स्टेट असेंबली है हमारी, which currently has an effective strength of 88। Effective strength 88 की है, वो क्यों है? क्योंकि दो ने इस्तीफा दे दिया है, रनिया और uh, करनाल से। The BJP government led by Chief Minister, uh, Mister Nayab Singh Saini appears to be a majority with 43 MLAs by its side. It needs 45 for a majority. अब यहाँ पे क्या बात चल रही है कि जो मिस्टर सैनी हैं, जो मुख्यमंत्री हैं, उनको, आ, जो है क्या करना पड़ेगा, उनके पास 43 एमएलए हैं उनकी साइड में, है ना, तो उनको ज़रूरत है 45 की एक मेजोरिटी को दिखाने के लिए। But, but BJP leaders, but BJP leaders assert that their government is under no threat and if there to be any need other MLAs will support them, an indicator of support from dis, uh, disgrunt, uh, disgruntled, disgruntled, disgruntled MLAs of the JJP। अब यहाँ पे सबसे पहले इस वर्ड को ही देख लेते हैं जिसने मुझे काफ़ी परेशान कर दिया, फंबल्ड कर दिया, ठीक है। डिसग्रंटल्ड, डिसग्रंटल्ड एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब क्या होता है? असंतुष्ट।
ठीक है, असंतुष्ट, अनसेटिस्फाइड, ठीक है, चिड़चिड़ा बोल सकते हो, क्रोधी बोल सकते हो, ये सब मतलब बोल सकते हो इसके। अब देखते हैं हम अपना जो है समझने की कोशिश करते हैं। देखो मिस्टर सैनी के पास जो है क्या है, फोर्टी थ्री मेंबर्स हैं, उनको प्रूफ करना होगा मेजोरिटी विद फोर्टी फाइव मेंबर्स। लेकिन जो बीजेपी लीडर्स हैं, जो बीजेपी के जो नेता हैं, उनका कहना है कि उनकी सरकार को कोई खतरा नहीं है, नो थ्रेट, यहाँ पे कोई भी खतरा उनकी सरकार को नहीं है। अगर उनको ज़रूरत पड़ती है तो बाकी के जो विधायक हैं उनको समर्थन एक तरीके से दे देंगे। जेजेपी के जो जेजेपी के अनसेटिस्फाइड या फिर डिसग्रंटल्ड जो सपोर्टर्स हैं, जेजेपी के जो सपोर्टर्स हैं, है ना, जो नाराज़ एक तरीके से थे, अनसेटिस्फाइड जो एक तरीके से थे, उनके समर्थन का एक संकेत जो है उनको मिल रहा है। दस में से दो का संकेत उनको मिल रहा है, ठीक है। तो दस में से अगर दो इनके पास आ जाएंगे तो इनके पास फोर्टी फाइव की मेजोरिटी आपको देखने को मिलेगी। ओके, उसके बाद क्या है, उसके बाद है the Congress and the BJP. एक बात क्लियर कर दूं यहाँ पे, ये डिस डिसग्रंटल्ड जो है ना, ये जेजेपी के एमएलए जेजेपी पार्टी से हैं, ना कि जेजेपी के जो है, जेजेपी पहले डिसग्रंटल्ड हो चुकी है बीजेपी से, बट अब जेजेपी के अंदर डिसग्रंटल्ड चल रहे हैं दो एमएलए, बीजेपी का ऐसा कहना है, ठीक है। उसके बाद the Congress and the BJP have come out, come out बाहर निकलना, फ्रेजल वर्ब है। Come out all guns blazing at the BJP but appear to be moving with a guarded approach by putting the onus, onus वैसे इसको प्रोनाउंस करते हैं, to initiate the process of bringing down the incumbent government on each other. अब यहाँ पे तीन वर्ड्स आए। सबसे पहले ब्लेजिंग की बात करते हैं। ब्लेजिंग एक एडजेक्टिव वर्ड है, इसका मतलब क्या होगा, चमकदार, जलता हुआ, प्रज्वलन। उसके बाद ऑनस आया, ऑनस एक नाउन वर्ड है, इसका मतलब दायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेवारी, कर्तव्य, ये सब मतलब बोल सकते हो। इंक्यूम्बेंट, इंक्यूम्बेंट आया, अगर इसको नाउन के रूप में यूज करोगे, जो कि इसके आगे एडजेक्टिव सॉरी डेटरमाइनर द लगा हुआ है, ये इंडिकेट कर रहा है कि ये एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि नाउन है, बट यहाँ पे गवर्नमेंट दिया गया तो ये एडजेक्टिव के रूप में यूज किया जा रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब होगा पदस्थ बोल सकते हो, पदाधिकारी बोल सकते हो, आश्रित बोल सकते हो, डिपेंडेंट बोल सकते हो, इंपॉर्टेंट, अनिवार्य, सब ये सब मतलब आप इंक्यूम्बेंट के बोल सकते हो। तो आप यहाँ पे एडजेक्टिव इसका पार्ट ऑफ स्पीच कहोगे। अब पूरी बात को समझने की कोशिश करो। तो जो कांग्रेस है, ठीक है ना, जेजेपी की बात आ गई, बीजेपी की बात आ गई, अब जो है कांग्रेस की बात करेंगे। कांग्रेस और बीजेपी जेजेपी ने भाजपा पर पूरी तरीके से हमला बोल रखा है, ठीक है, पूरे तरीके से उनके ऊपर क्या है, ब्लेजिंग कर रहे हैं, ठीक है, पूरे तरीके से उनके ऊपर जो है क्या बोल रखा है, हमला बोल रखा है। अब यहाँ पे आप हम जो है एग्जैक्ट मीनिंग देख रहे थे इनके, प्रज्वलन चमकदार जलता हुआ, बट यहाँ पे हमला आप इसको बोलोगे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। बीजेपी के ऊपर हमला एक तरीके से जेजेपी और कांग्रेस ने बोल दिया है, बट बट क्या लग रहा है यहाँ पे, लेकिन जो करंट गवर्नमेंट है उसको गिराने की जो प्रक्रिया है, उसको गिराने की जो एक तरीके से जो प्रोसेस है उसको शुरू करने की जिम्मेदारी जो है एक दूसरे के ऊपर डाल रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे के ऊपर क्या कर रहे हैं, डाल रहे हैं। क्या approach, with guarded approach, approach by putting the onus, जो जिम्मेदारी है उसको इनिशिएट कर रहे हैं उस प्रोसेस को एक दूसरे के ऊपर, bringing down the incumbent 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 government on each other. कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे जो बीजेपी को गिराने की जो प्रोसेस है, बीजेपी गवर्नमेंट को यहाँ पे गिराने की जो प्रोसेस है, वो कांग्रेस और जेजेपी एक दूसरे के ऊपर डाल रहे हैं, और वो आगे तो आए हैं बट वो एक दूसरे के ऊपर डाल रहे हैं, और एक दूसरे को सतर्क जो है, एक दूसरे को सतर्क, एक दूसरे को सतर्क करके रख रहे हैं पाँव। क्यों? क्योंकि अक्टूबर में इलेक्शंस उनको विधानसभा के दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई भी गलती लोग उस चीज़ को, उस गलती को कभी भी भूलेंगे नहीं, क्योंकि वो कदम जो है फूंक फूंक के रखने वाले यहाँ पे हैं। अगर मैं आपको करंट जो सिनेरियो अगर मैं यहाँ पे बताऊँ एडिटोरियल से हट के, because I belong to Haryana, तो यहाँ पे है ना बीजेपी से लोग बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। About seventy percent people, eighty percent people जो है नाराज़ मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ, frequently, frequently I can say. तो यहाँ पे both parties have asked governor Bandaru Dattatreya, तो हमारे यहाँ पे गवर्नर जो है बंडारू दत्तात्रेय हैं, टू इंटरवेन, इंटरवेन मतलब हस्तक्षेप करना, ठीक है। तो दोनों पार्टियां, दोनों पार्टियां कौन, कांग्रेस और जेजेपी, दोनों पार्टियां चाहती हैं कि बंडारू दत्तात्रेय जो कि हमारे गवर्नर हैं वो हस्तक्षेप करें, बीच में आएं, उनको पूछें कि वो अपनी मेजोरिटी को जो है एक तरीके से दिखाएं। While the Congress has demanded immediate assembly polls under President's rule, the JJP has asked the governor to seek an immediately floor, floor test to determine the majority of the incumbent government in the legislative assembly. अब यहाँ पे दोनों पार्टीज अलग-अलग जो है अपने मत रख रही हैं। कांग्रेस क्या रख रही है, जेजेपी क्या रख रही है। कांग्रेस कह रही है, अब, जो गवर्नर हैं, देखो सबसे पहले दोनों पार्टी एक मत पे हैं कि जो हमारे गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय, उनको बोल रहे हैं कि आप इंटरवेन करें, आप हस्तक्षेप करें। दूसरी बात कांग्रेस क्या कह रही है कि प्रेसिडेंट रूल के अंडर जो है इमीडिएटली तुरंत प्रभाव से असेंबली इलेक्शंस करवाए जाएं, असेंबली पोल्स करवाए जाएं अंडर प्रेसिडेंट रूल्स, ये कांग्रेस का कहना है। जेजेपी का कहना है कि जो गवर्नर है उनको बोल रहे हैं गवर्नर साहब को कि आप जो है इमीडिएटली फ्लोर टेस्ट करवाएं। फ्लोर टेस्ट आपको बताऊंगा मैं क्या होता है। जो करंट गवर्नमेंट है उनको जो है अपना जो बहुमत है उसका निर्धारण करने के लिए अभी तुरंत प्रभाव से फ्लोर टेस्ट करवाया जाना चाहिए। लेकिन कांग्रेस ने क्या कहा, प्रेसिडेंट रूल जो है उसके तहत जो है इलेक्शन यहाँ पे करवाए जाने चाहिए। तो फ्लोर टेस्ट क्या होता है? फ्लोर टेस्ट एक ऐसा प्रस्ताव है जिसके जरिए ये जाना जाता है कि मौजूदा सरकार के पास बहुमत है या नहीं, यानी सरकार को विधायिका का समर्थन प्राप्त है कि नहीं, उस चीज़ को फ्लोर टेस्ट की प्रोसेस जो है एक तरीके से कहा जाता है। समझ गए आप अब बात को? ठीक है जी। उसके बाद the Congress and the JJP are trying to consolidate their base in the midst of the general election and in run up the to the assembly election which is due to be held in normal course in October 2024. अक्टूबर 2024 ही समझो इसको, क्योंकि अक्टूबर लिखा है, अगर उसके पीछे सन लिखता तो वो मे बी अगला ईयर की या किसी और ईयर की बात करता। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे क्या बात है, इंपॉर्टेंट बात है ये इस एडिटोरियल की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, और इसका बेस आया था पिछली लाइन में, पिछली से पिछली लाइन में। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ये बताया गया था हमें कि जो कांग्रेस और जो जेजेपी है वो कदम फूक फूक के रखना चाहती है इन हरियाणा। क्यों? क्योंकि आगे अक्टूबर में इलेक्शंस में भी आपको देखने को मिलेंगे, मे भी क्या कंफर्म्ड है। ठीक है, जैसा कि हम डिस्कस कर चुके हैं कि 5 नवंबर को ये टर्म जो है खत्म हो रहा है, यहाँ पे समाप्त हो रहा है, तो नेक्स्ट टर्म के जो इलेक्शंस होंगे वो यहाँ पे देखने को मिलेंगे, असेंबली इलेक्शंस आपको देखने को मिलेंगे लेजिस्लेटिव असेंबली के। ठीक है, तो कांग्रेस और जो जेजेपी है, ठीक है, वो आम चुनाव के बीच और अक्टूबर में होने वाले जो विधानसभा चुनाव हैं उनसे पहले अपना जो बेस है उसको मजबूत करने की कोशिश यहाँ पे कर रही है। ठीक है, उसके बाद at least two of the ten JJP MLAs have declared their support to BJP candidates in the Lok Sabha polls and it is getting hard for JJP to keep its floor flock together. यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट लाइन आप इसको बोल सकते हो। मैंने टोटल आपको जेजेपी की 10 सीट बताई थी, 10 में से दो बंदे इस 10 में से दो बंदे लोकसभा पोल्स में, लोकसभा में बीजेपी को सपोर्ट करते हुए यहाँ पे एक तरीके से दिख रहे हैं, अपने जो, अपना जो स्थान है उसके ऊपर रहते हुए, ठीक है। बीजेपी बीजेपी को समर्थन करते हुए यहाँ पे दस में से दो विधायक जो है दिख रहे हैं और अपना समर्थन देने की घोषणा कर चुके हैं। और जेजेपी के लिए अपने विधायकों को एकजुट रखना यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। इस लाइन के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करना होगा। It is getting hard for the JJP to keep its flock together. Its flock together means अपने जो विधायक हैं, अपनी जो हमारे हरियाणा में बुहारी बोलते हैं, बंदी बुहारी करना उनको मुश्किल हो गया है। यहाँ पे झाड़ू को इकट्ठा रखना उनके लिए मुश्किल हो गया है। झाड़ू means there is no intervention intervention for Aam Aadmi Party. आप, मैं यहाँ पे आपकी बात नहीं कर रहा हूँ। अब यहाँ पे after parting ways with the JJP and BJP which draws its support largely from agrarian argar नहीं sorry agrarian agrarian class primarily primarily the Jat community has upped the ante against its former partner. अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है ना, हमारे यहाँ पे बड़े बूढ़े बोलते हैं कि जो राजनीतिक जो गणित है ना, वो यहाँ पे हमारे हरियाणा में जो है किस तरीके से चलता है, किस तरीके की बातें होती हैं। वैसे पूरे देश का ही एक जैसा है, बट हमारे यहाँ पे जातिगत हो गया है मैटर कुछ इस तरीके का, ठीक है। तो ज़्यादातर जो हमारे बड़े हैं, हमारे यहाँ पे बुजुर्ग हैं, वो करंट गवर्नमेंट को यानी कि बीजेपी को इसका जो है एक तरीके से देते हैं क्रेडिट कि हमारे यहाँ पे जातिगत जो चीज़ें हैं बीजेपी को इसका क्रेडिट जाता है। और इंडिया में जो बड़े बुजुर्ग हैं हमारे, वो दे रहे हैं बीजेपी को धर्म का जो है हिंदू मुस्लिम का, इस तरीके की जो बातें हैं वो ज़्यादा तूल पकड़ती हुई असेंबली इलेक्शंस में भी और लोकसभा इलेक्शंस में भी आपको देखने को मिल रही हैं। तो अभी आप जो है बात करते हैं यहाँ पे एग्रेरियन, एग्री से संबंधित है, एग्रीकल्चर, ठीक है, कृषि। एग्रेरियन मतलब एग्रीकल्चर से संबंधित, कृषि से संबंधित। एग्रेरियन जो है एग्रीकल्चर से लिया गया वर्ड है, एग्री से लिया गया मान लो एग्री, ठीक है, कृषि से लिया गया वर्ड है, रूट वर्ड इसका ये होगा, एडजेक्टिव वर्ड है, कृषि से संबंधित, ग्रामीण, ग्राम्य, क्षेत्रिक, ये सब मतलब आप इसके बोल सकते हो। अब यहाँ से शुरू होती है कहानी एक कम्युनिटी के ऊपर, जो कि हमारी सबसे इम्पोर्टेंट कम्युनिटी है हमारे हरियाणा की। अबाउट सेवेंटी परसेंट या sixty to sixty five percent I I am not confirmed but seventy percent मैं कहता हूँ कि हमारे यहाँ पे ये कम्युनिटी हमारी बिलोंग करती है, uh, हरियाणा को, जाट कम्युनिटी हमारी है। तो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है जो शुरू होती है, वो क्या शुरू होती है, ठीक है। तो after parting ways the with the BJP the JJP withdraws its supports. Draws मतलब बैक ले लेना, पीछे हट जाना, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे क्या कह रहे हो कि जो भाजपा है, भाजपा से अलग हो जाने के बाद जो जेजेपी है उसने मुख्य रूप से कृषि वर्ग या कृषि से संबंधित जो हमारा वर्ग था, जाति थी, मुख्य रूप से आप जाट कम्युनिटी को यहाँ पे कह रहे हो, प्राइमरीली the Jat community, हमारे जो जाट समुदाय है उससे समर्थन जो है जेजेपी को मिलता है। उसने अपने पूर्व साथी, अपने फॉर्मर जो कोalition था उनका विद जेजेपी, उसके खिलाफ बीजेपी, सॉरी जेजेपी ने बीजेपी के खिलाफ एक तरीके से क्या कर दिया है, मोर्चा खोल दिया है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी कम्युनिटी जो जाट है वो ज़्यादातर जो है यहाँ पे रहती है, तो उसका समर्थन ज़्यादातर जेजेपी को आपको देखने को मिलता है। और बीजेपी से अलग होके जेजेपी दोबारा से इस कम्युनिटी का एक समर्थन जो है प्राप्त करना चाहती है, जो कि मुझे लगता है नहीं मिलेगा। This time it is not possible for JJP and Dushyant Chautala overall. Congress को जा रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। इन मार्च दिस ईयर, इस साल के मार्च की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, when BJP replaced Chief Minister Manohar Lal Khattar with Nayab Singh Saini, it indicated the party's strategy to sharpen its caste-based poli- uh, politics, uh, pivoting towards the Jat and non-Jat constituency. Sorry, यहाँ पे Jat and non Jat non Jat constituency यहाँ पे कहने की बात की जा रही है। और इस लाइन से राइटर की ये बात क्लियर हो जाती है कि मैं जो बोल रहा था कि बीजेपी को क्रेडिट जाता है कि हमारे यहाँ पे जातिगत जो चीज़ें देखने को मिलती हैं Jat and non Jat communities के बीच में जो कन्फ्लिक्ट्स सैनी वर्सेस जाट आपको देखने को मिला था। 2016 में जाट आंदोलन हुआ था, जाट आरक्षण आंदोलन हुआ था। उस समय पे आपको बहुत सारी खतरनाक चीज़ें हमारे यहाँ पे लगभग चालीस हज़ार करोड़ का यहाँ पे नुकसान हुआ था। आ, हर कोई भूल नहीं सकता है उन चीज़ों को। सब चीज़ें देखो, जो जाट जो आंदोलन था वो बहुत ज़्यादा पहले से चल रहा था, बट हिंसक हो गया था 2016 में। और आपको यहाँ पे पता है कि 2014 से करंटली लगातार दो टर्म्स में जैसे वहाँ पे चल रही है, इंडिया में चल रही है, हमारे यहाँ पे भी सरकार इनकी चल रही है। 2014 में बहुमत सरकार थी, बट 2019 में आपको मिलीजुली सरकार आपको यहाँ पे देखने को मिली थी, जेजेपी प्लस के जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं उनकी। अब यहाँ पे जो बात है ना उसके ऊपर आते हैं। मार्च 2024 में क्या हुआ, बीजेपी ने रिप्लेस कर दिया आफ्टर the Separation of JJP, JJP के वापस हट जाने के बाद, समर्थन लेने के लेने के बाद, वापस समर्थन लेने के बाद जो बीजेपी है उसने रिप्लेस कर दिया। सीएम थे जो हमारे पूर्व सीएम थे श्री मनोहर लाल खट्टर जी, उनको करनाल से जो है लोकसभा में सीट पे उतारा गया है। उनका एक इस्तीफा यहाँ पे देखने को मिलता है आपको, क्योंकि यहाँ पे अट्ठासी जो एमएलएज बच गए उनमें से एक जो है, दो में से एक ये गए थे, ठीक है, क्योंकि उनको वहाँ पे भेजा गया। तो यहाँ पे नए सीएम के दावेदार रखे गए नायब सिंह सैनी। अब इसके पीछे ये इंडिकेट करता है पार्टी का जो प्लान है, पार्टी की जो एक प्लान आप स्ट्रेटेजी आप ये कहोगे जो है, है वो बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल एक तरीके से क्लियर है कि पार्टी ने जो है कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स यहाँ पे करनी है। पिवोटिंग का मतलब क्या होता है? सेंट्रल पॉइंट, केंद्र बिंदु, धुरी, जो पार्टी की जो राजनीतिक जो धुरी है, राजनीतिक जो उसका एक षड्यंत्र, तो मैं इसको यहाँ पे गलत हो जाएगा षड्यंत्र वर्ड यूज करना यहाँ पे, जो प्लान है, जो स्ट्रेटेजी है, वो जो है किस तरीके की अपनाई है towards the non Jat constituency, और जो नॉन जाट जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उनको जो है एक तरीके से रखा है या संकेत जो है एक तरीके से दिया है, ठीक है। हरियाणा में हरियाणा विटनेस्ड, हरियाणा विटनेस कर चुका है, सबूत है इस बात का, a violent pro Jat quota stir in the year 2016 and the agitation left Jats and non Jats pitted against each other, steering straining straining inter community relations. यहाँ पे बहुत ज़्यादा खतरनाक बात एक तरीके से बताई है राइटर ने। सबसे पहले स्टीर का मतलब क्या होता है? स्टीर का मतलब होता है भाई ये वर्ब है, इसका मतलब होता है मिलाना, हिलना डुलना, भड़काना, ये सब मतलब बोल सकते हो, ठीक है। स्टीर के साथ इनको भी जब आप इंक्लूड कर लोगे सेम मीनिंग रहेगा, बट ये फ्रेजल वर्ब का रूप धारण कर लेगा। पिट क्या होता है भाई? ये एक नाउन होता है, गड्ढा बोल सकते हो आप इसको, ठीक है, गड्ढा बोल सकते हो, खान बोल सकते हो, खाई बोल सकते हो, ये सब मतलब आप इसके बोल सकते हो। अब आप समझने की कोशिश करो पहली लाइन से इसको कैसे रिलेट कर सकते हो। देखो, जब नायब सिंह सैनी को यहाँ पे मुख्यमंत्री बनाया गया by the BJP independent candidates के साथ मिलके, जिनमें से तीन भाग गए हैं तो गवर्नमेंट टूटने के आसार यहाँ पे दिख रहे हैं, बट बीजेपी कह रही है कि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम हमारे साथ जो है जेजेपी के दो तीन जो है दिख रहे हैं हमें कैंडिडेट्स हमारे साथ आ जाएंगे, दो ही इनको चाहिए हैं। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं। उसके साथ साथ आप जो है जो कम्युनिटीज़ के बीच में जो कन्फ्लिक्ट्स आपको देखने को मिल रहा है, जाट वर्सेस नॉन जाट यहाँ पे हरियाणा में, वो यही स्ट्रेटजी का एक प्लान यही स्ट्रेटजी आपको बीजेपी की दिख रही है कि जातिगत जो है यहाँ पे राजनीति की जाए। हरियाणा ये चीज़ विटनेस कर चुका है पहले भी, है ना, पहले भी ये विटनेस कर चुका है हरियाणा। क्यों? क्योंकि 2016 में हिंसक जाट आरक्षण जो समर्थक आंदोलन वहाँ पे देखा गया था और आंदोलन ने जो है जाटों और गैर जाटों को एक दूसरे के खिलाफ जो है खड़ा कर दिया था, एक दूसरे के सामने खड़ा कर दिया था, जिससे क्या हो गया था, जिससे जो है इंटर कम्युनिटी जो रिलेशंस हैं वो स्ट्रेनिंग हो गए थे, वो बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से उनके बीच में जो है एक तरीके से आपको पिट जो है देखने को मिला, गड्ढा एक तरीके से आपको देखने को मिला। तो ये गड्ढा जो है बहुत ज़्यादा गहरा जो है देखने को मिला और अब भी कुछ इस तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी ड्यूरिंग इलेक्शंस, विधानसभा elections. The Congress appears to be channelizing its energy to form the next government for a full term of five years. यहाँ पे एक चीज़ है, कांग्रेस जो है एक प्लान कर रही है, वो चैनलाइज कर रही है, करती हुई दिख रही है एक्चुअली कि क्या दिख रही है कि उसके जो प्लान है, ये इट्स कांग्रेस के लिए आया है, उसकी एनर्जी जो है वो इस तरीके से फॉर्म करना चाहते हैं कि नेक्स्ट गवर्नमेंट फुल टर्म के लिए पूरे पाँच साल के लिए वो बनाने की कोशिश करेंगे, instead of focusing any possibility of a short term gain. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, अगेन एक इंपॉर्टेंट लाइन आपको देखने को मिल रही है। अभी हम देख रहे थे न्यूज़ में कि दुष्यंत बोल रहे थे कि हम लोग कांग्रेस के साथ मिलके, अगर कांग्रेस चाहे तो मैं उनका समर्थन कर सकता हूँ और आ, मैं क्या कर सकते हैं, हम लोग फॉर्म कर सकते हैं एक नई गवर्नमेंट, ठीक है। तो आ, ऐसे जो है इंटरेस्टेड नहीं है, मुझे पर्सनली लगता है कि कांग्रेस कांग्रेस इस लाइन से लग रहा है कि पाँच साल के मूड में है कांग्रेस, शॉर्ट टर्म के मूड में नहीं दिख रही है फोकस करती हुई। The political turmoil turmoil has cast a long shadow of doubt on the Saini government's legislative majority. यहाँ पे एक चीज़ हमें लग रही है, ऐसा प्रतीत होता है कि जो कांग्रेस है वो अकाल्पनिक लाभ के किसी भी संभावना पर ध्यान केंद्रित नहीं करेगी और वो पूरे पाँच साल के कार्यकाल के ऊपर अपनी अगली सरकार बनाने के लिए पूरा जोर लगा देगी। और यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे दिख रहा है the political turmoil, जो राजनीतिक जो उथल-पुथल आपको यहाँ पे आ, हमारे यहाँ पे देखने को आपको मिल रही है, जो कि सैनी सरकार के जो विधायी बहुमत के डाउट पे एक तरीके से टिकी हुई है और ये एक लंबी जो है छाया एक तरीके से छोड़ रही है संदेह की कि आपकी सरकार बचेगी कि नहीं बचेगी, उसके ऊपर काफ़ी डाउटेड यहाँ पे जो सिचुएशन है बनी हुई है। The governor should take appropriate measures to clear the doubts regarding the numbers. जो गवर्नर हैं, जो गवर्नर हैं श्री बंदारू दत्तात्रेय, उनको जो है जो नंबर्स हैं, जो संख्या है किसकी, मेंबर्स की, member of parliament, no member of parliament नहीं, असेंबली, मेंबर ऑफ असेंबली, विधायकों की संख्या बोल लो भाई, मेरे को ये कंफ्यूजन हो जाते हैं एमपी और दूसरे जो होते हैं, ठीक है, एमपीज तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, ये नहीं होंगे, ठीक है। तो विधायक, ठीक है, विधायक वर्ड यूज कर लेता हूं मैं यहाँ पे। तो गवर्नर साहब जो हैं उनको ध्यान रखना चाहिए, जो विधायकों की संख्या है उससे रिलेटेड जो अपनी मापतोल है उसको कर लेना चाहिए और उसके प्रति जो है एक उचित जो है कदम एक तरीके से उठाने चाहिए या उठाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ थी, इस तरीके की जो है आपको यहाँ पे बात थी। और ये पीडीएफ है ना, दोनों का आपको मिल जाएगा कहाँ पे, skill IQ education, skill IQ ही लिख लेना, वहाँ से ही आ जाएगा टेलीग्राम के ऊपर। वैसे आप हर सोशल मीडिया के ऊपर skill iq लिख के आप सर्च करके उसको जो है फॉलो कर सकते हो, विद उसको मुझे भी फॉलो कर लेना, Rajbir R A J B I R S I N G H, Rajbirsingh, ठीक है। आ, मुझे जानते ही होंगे आप, थोड़ा थोड़ा जानने भी लग गए होंगे या जानते नहीं होंगे तो थोड़ा बहुत आप जानने लग जाना, तो उससे मुझे पर्सनली थोड़ा सा अपने आप को भी हाईलाइट करने का मुझे ज़्यादा मौका मिलेगा। तो that's it, thank you, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.